How to make a kennel on rooftop series के अंदर आज हम देखेंगे कि जो स्पेस हमें अवेलेबल है, जिसके अंदर हम कैनल बनाने जा रहे हैं, उसका मैक्सिमम यूटिलाइजेशन कैसे करें, कैनल की क्या क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं। हाय, मेरा नाम है परवेज़ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और आज हम देखेंगे कि कैनल के अंदर स्पेस का यूटिलाइजेशन कैसे करें। हम अपने इस चैनल में डॉग और डॉग की रोज़मर्रा की ज़िंदगी में आने वाली दिक्कतों से रिलेटेड टॉपिक पोस्ट करते हैं। आप हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स ज़रूर कीजिए ताकि हम अपने इस चैनल को आपके लिए और भी बेहतर बना सकें। आइए देखते हैं कैनल का ओवरव्यू। हमने फ्लोरिंग के ऊपर मार्बल यूज़ किया है। यह मार्बल दीवारों के ऊपर भी कम से कम दो से ढाई फीट है ताकि जब आप कैनल को वॉश करें तो आपको आसानी हो और कोई टिक्स का भी पता ना चले। रूफ के अंदर हमने बैम्बूज यूज़ किए हैं और फ्लोरिंग के अंदर हमने स्टेप फ्लोरिंग की है, मतलब कुछ पोर्शन के जो है कैनल का वो उठा हुआ है, कुछ पोर्शन नीचे है ताकि पानी आसानी से पूरे कैनल में फैल ना जाए और कैनल गीला ना हो जाए। हमने इस कैनल को दो पार्ट में बनाया है। इसी के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे कि किस तरह से हम स्पेस का यूटिलाइजेशन करते हैं। देखिए, कैनल को हमने जो पहले साइज था वो था सिक्स बाई सेवन फीट। अब हमने इसे ओपन किया तो अब हमारे पास में एक लॉन्ग कैनल है। लॉन्ग कैनल का मतलब कि एक ऐसी स्पेस जो सेमी ओपन है और एक दूसरी स्पेस जो हमने पहले लॉक की हुई थी वो स्पेस, ये वाली स्पेस जो है ये कवर्ड स्पेस है। तो अब आपका कैनल जो बन गया है वो है ट्वेल्व बाई सेवन फीट का। देखिए, डॉग हमेशा छोटी स्पेसेस में रहना पसंद नहीं करते, उनको एक्सरसाइज चाहिए होती है, उनको स्पेस चाहिए होती है दौड़ने की और भागने की। इसीलिए हमने ये दो कैनल इसी तरह से डिज़ाइन किए हैं कि आप चाहें तो इनको शॉर्ट कर दें, स्पेस को कंस्ट्रेन कर दें, और जब आप चाहें तो इसको ओपन करके स्पेस को ओपन कर दें और ये कैनल लॉन्ग कैनल हो जाते हैं। इस तरह से आप छोटे कैनल्स को लॉन्ग बना सकते हैं ज़रूरत पड़ने पर। देखिए, इस कैनल के बाहर की साइड में हमने एक नाली दी हुई है। ज़्यादा गहरी नाली नहीं है, लेकिन इसका स्लोप नाली की तरफ ही है दोनों साइड से। तो इससे क्या होता है कि जब जो भी पानी आप वॉश करते हैं तो पानी फ़ौरन बाहर निकल जाता है। क्लीनिनेस के लिए इस तरह का स्लोप होना बहुत ज़रूरी है। सामने की साइड में जो ये कैनल ओपन है, इस साइड में भी हम ऊपर एक कवर करेंगे। कवर करने के बाद में ये हमारे पास में दो पोर्शन में कैनल हो जाएगा। एक ऐसा कैनल जो चारों तरफ से कवर्ड होगा और एक ऐसा कैनल का पोर्शन जो दो साइड से कवर होगा, तीसरी साइड उसकी ओपन रहेगी। इस तरह से आप अलग अलग जगहों पे जब केनेल डिज़ाइन करेंगे तो हर जगह पे केनेल डिज़ाइन करने का एक नया तरीका होता है अकॉर्डिंग टू वहाँ की सिचुएशन के हिसाब से, आपके बजट के हिसाब से और आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से किस तरह का, किस ब्रीड के लिए कितने बजट के अंदर आप केनेल डिज़ाइन करना चाहते हैं। एक इसके अंदर हमने केनेल के अंदर साइड में विंडोज़ भी दी हैं क्रॉस वेंटिलेशन के लिए। क्रॉस वेंटिलेशन बहुत ज़रूरी है। फ्लोरिंग का मटेरियल देख लीजिए, मार्बल यूज़ किया गया है ताकि कूल रहे। नॉर्थ इंडिया के अंदर गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती है तो इसलिए हम चाहते हैं कि केनेल कूल रहे, आसानी से क्लीन हो जाए, क्लीननेस दिखे। ये दूसरा केनेल है। ये दूसरे केनेल जो है रिलेटिवली छोटे हैं। वो जो पहले वाले जो हमने केनेल देखे थे वो थे six by seven feet close करने पे और twelve by seven feet open करने पे। ये वाले जो केनेल है सिक्स बाई फाइव फीट के दो केनेल हैं, बराबर एडजेसेंट केनेल है। जब हम इसे ओपन कर देंगे तो ये फाइव बाई ट्वेल्व फीट हो जाएंगे, लॉन्ग केनेल हो जाएंगे। इसके अंदर आप पपीज़ रख सकते हैं, छोटी ब्रीड रख सकते हैं। क्रॉस वेंटिलेशन के लिए हमने इसके अंदर विंडोज़ भी दी हुई है और इस बात का ख्याल रखिए कि जो भी आप विंडोज़ दीजिए उसका डायरेक्शन एयर फ्लो डायरेक्शन में होना चाहिए। एक साइड में विंडो दी हुई है जो लो लाइंग है। ऐसी विंडोज़ का इस्तेमाल हम कूलर्स और एसीज लगाने के लिए करते हैं। केनेल के अंदर देखिए हमने स्टेप बनाया हुआ है, एक थोड़ा सा पोर्शन नीचे है, एक दूसरा सा ऊपर है, ताकि अगर फीमेल या मेल यूरिनेट करे तो पूरा पोर्शन गीला ना हो जाए। ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद है कि लोगों को आइडिया मिल सके कि किस तरह से केनेल डिज़ाइन करना है। और अगर फिर भी आप मेरी राय चाहते हैं तो आप मेरे नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपके क्वेश्चंस का जवाब जल्द से जल्द देने की पूरी कोशिश करूंगा। होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स जरूर कीजिए। Thank you for watching, have a good day.